नमो बुद्धाय, jay bhim, जय भारत। चक्रवर्ती सम्राट अशोक का जन्म 304 ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में हुआ था। वे बिंदुसार और सुभद्रांगी के पुत्र थे और अशोक महान चंद्रगुप्त के पोते थे। सम्राट अशोक की चार पत्नियां थी। उनकी पत्नी का नाम देवी, करुवाकी, पद्मावती और तिष्याराक्ष था और उनके चार पुत्र थे। उनका नाम महेंद्र, संगमित्रा, तिवल और कनला था। सम्राट अशोक को बचपन से ही शिकार करने का शौक था और खेलते खेलते उसमें निपुण हो गए थे। बड़ा होने के बाद साम्राज्य के मामलों में अपने पिता की मदद करना शुरू कर दिया। जब भी वे कोई काम करते थे तो वे अपनी प्रजा का पूरा ध्यान रखते थे, इसीलिए उनकी प्रजा उन्हें पसंद करने लगी थी। भारत में अपना राज्य फैलाया और पूरे भारत पर शासन किया था। सम्राट अशोक के साम्राज्य के विस्तार की बात करें तो सम्राट अशोक का साम्राज्य अखंड भारत में फैला हुआ था। केवल सम्राट अशोक ने उत्तर से दक्षिण तक शासन किया था। सम्राट अशोक का राज्य उत्तर से दक्षिण तक हिंदू कुश की पर्वतमाला से और पूर्व में बांग्लादेश से लेकर पश्चिम में इराक और अफगानिस्तान तक फैला हुआ था। महारानी देवी सम्राट अशोक की पहली पत्नी थी और उनके तीन बच्चे उनेंद्र, महेंद्र और संगमित्रा की मां थी। देवी और सम्राट अशोक के रिश्ते को बहुत खास माना जाता है। फिल्म में भी आपको दिखाया गया होगा कि देवी और अशोक के बीच दोस्ती भी बहुत गहरी थी। देवी हमेशा से बौद्ध धर्म को मानती थी, इसलिए विदिशा को बौद्ध धर्म के लिए इतना महत्वपूर्ण स्थान दिया जाता है। अशोक एक महान धार्मिक सहिष्णु शासक थे और वह बौद्ध धर्म का अनुयायी थे। वह पूरी तरह से पशु हत्या के खिलाफ थे और उन्होंने हमेशा लोगों को जीवन का ज्ञान दिया और उन्हें जीने दिया। सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए श्रीलंका, नेपाल, सीरिया, अफगानिस्तान आदि में अपने दूत यानी प्रचारक भी भेजे थे। उन्होंने अपने बेटे और बेटी को भी इन देशों की यात्रा पर भेजा था ताकि वे बौद्ध धर्म का प्रचार कर सके और इन देशों में लोगों को धार्मिक बना सके। उनके सबसे बड़े पुत्र महेंद्र और संगमित्रा को बौद्ध धर्म के प्रचार में सबसे अधिक सफलता मिली थी। श्रीलंका के राजा तिस्स को बौद्ध धर्म में लाने का श्रेय इन्हीं को जाता है। सम्राट अशोक ने अपने जीवन में कई शिलालेख भी खुदवाए, जिन्हें इतिहास में सम्राट अशोक के शिलालेख के रूप में जाना जाता है। मौर्य वंश के बारे में पूरी जानकारी उनके द्वारा स्थापित इन मौर्य राजवंशों के अभिलेखों में मिलती है। सम्राट अशोक ने अपने जीवन काल में लगभग 40 शिलालेख खुदवाए, जिनमें से कुछ शिलालेख भारत के बाहर पाए गए हैं, जैसे अफगानिस्तान, नेपाल, वर्तमान बांग्लादेश, पाकिस्तान आदि। अशोक अपने अंतिम शासनकाल के वर्षों में बीमार थे और पाटलि अब के पटना में बहत्तर वर्ष की आयु में एक सम्राट की तरह मृत्यु हो गई, जिसने बौद्ध धर्म के माध्यम से दान और कई परोपकारी कार्यों से लोगों के जीवन में बदलाव किया। मित्रों, आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबाना मत भूलें। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में। नमो बुद्धाय, jay bhim, जय भारत।